हेलो एवरीवन, आज हम Carbohydrate Metabolism में Kreb's Cycle के बारे में बात करेंगे। Kreb's Cycle को Kreb's Cycle कहा जाता है या सिट्रिक एसिड साइकिल भी कहा जाता है या टीसीए साइकिल भी कहा जाता है। TCA cycle means tri carboxylic acid cycle. और इस साइकिल को खोजने के लिए क्रेब को फ्रिट्ज लिपमन के साथ 1953 में नोबेल प्राइज़ प्राप्त हुआ था। Kreb's Cycle को स्टार्ट करने से पहले इसकी प्रारंभिक अभिक्रियाएं हैं दो, जिसमें कि जो ग्लाइकोलिसिस साइकिल में पायरुविक एसिड बनता है, दो अणु जो पीछे हमने ग्लाइकोलिसिस किया है, उस चक्र में जो दो पायरुवेट के अणु बनते हैं वो उनमें से एक तो एसिटाइल कोएंजाइम ए में परिवर्तित हो जाएगा और दूसरा ऑक्सैलो एसिटेट में परिवर्तित हो जाएगा। और यही एसिटाइल कोएंजाइम ए और ऑक्सैलो एसिटेट ये Kreb's Cycle में प्रवेश करेंगे। तो ये जो दोनों अभिक्रियाएं हैं वो क्या कहलाती हैं? Kreb's Cycle की प्रारंभिक अभिक्रियाएं, initiation reactions of Kreb's cycle. तो जो फर्स्ट है, पहले पायरुवेट किस में बदलेगा? एसिटाइल कोएंजाइम ए में। इसमें N A D, N A D H plus H में टूटता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। एक समूह काम करता है बहुत सारे एंजाइम्स का, जिसको बोलते हैं पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स, जिसको कि टेक्सास यूनिवर्सिटी के लेस्टर रीड ने डिस्कवर किया था। इस अभिक्रिया में कोएंजाइम में प्रवेश करता है, तो पायरुवेट किस में बदल जाएगा? एसिटाइल कोएंजाइम ए में। इस ये जो पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स हमने लिखा हुआ है, इसमें कौन-कौन से मेटाबोलाइट्स भाग लेंगे, अंतर्वर्ती पदार्थ, ये आप देख सकते हैं छः हैं ये। पहला तो एंजाइम है पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज, दूसरा टीपीपी जिसको थायमिन पायरोफॉस्फेट कहते हैं, तीसरा एफएडी जिसे फ्लेविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड कहते हैं, चौथा कोएंजाइम ए, पांचवा एनएडी निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड और छठा लिपोइक एसिड। तो इस ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम ए बनना। इसी से ही Kreb's Cycle शुरू होगा और इसे Kreb's Cycle की प्रारंभिक अभिक्रिया कहते हैं। दूसरी अभिक्रिया पायरुवेट से बनता है ऑक्सैलो एसिटेट, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्रवेश करते हैं इस अभिक्रिया में, एंजाइम काम करता है, ये दिख रहा है आपको पायरुवेट कार्बोक्सिलेज और बायोटिन भी इस अभिक्रिया में भाग लेता है। तो पायरुवेट किसमें बदल जाएगा? ऑक्सैलो एसिटेट में।
स्ट्रक्चर्स बनाना हम इस वीडियो के पार्ट टू में सीखेंगे। अभी हमें सिर्फ आउटलाइन समझनी है कि, कि क्योंकि ये सबसे मुश्किल साइकिल है Carbohydrate Metabolism में, तो पहले हम सिर्फ आउटलाइन या कैसे ये पूरा साइकिल बनता है इसको हम सीखेंगे। जैसे ग्लाइकोलिसिस चक्र हमने पीछे पढ़ा था वो कोशिका के जीव द्रव्य में पूरा होता है, लेकिन Kreb's Cycle माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में पूरा होता है। वो ग्लाइकोलिसिस ऑक्सीजन की उपस्थिति और ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी हो सकता है, क्योंकि एनारोबिक ग्लाइकोलिसिस भी होता है जिससे लैक्टिक एसिड बनता है, लेकिन ये सिर्फ ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। और ग्लाइकोलिसिस के बाद बनने वाला पायरुविक अम्ल, जिसे पायरुवेट भी कह सकते हैं, टीसीए साइकिल में प्रवेश करने से पहले एसिटाइल कोएंजाइम में परिवर्तित होता है। तो this this reaction is very very important reaction. अब हम आते हैं साइकिल पे। ये आप Kreb's Cycle देख सकते हैं। Kreb's Cycle में पूरा होगा आठ अभिक्रियाओं द्वारा, आप देख सकते हैं। वैसे तो ये टेन है, वन जो सेकंड अभिक्रिया उसको दो पार्ट पे बांटा गया, two A and two B. Third को भी three A and three B, fourth, fifth, six, seventh and eight. आज हमें सिर्फ ये ही सीखना है कि आ, कौन सी आ, कहाँ से शुरू होगा और कौन-कौन से अंतर्वर्ती उपापचयी पदार्थ, जिन्हें कि कहते हैं इंटरमीडिएट मेटाबोलाइट्स बनेंगे। जैसे सबसे पहले शुरू कहाँ से हुआ Kreb's Cycle? ऑक्सैलो एसीटेट से, यहाँ से। ऑक्सैलो एसीटेट एस्पार्टेट से भी बन सकता है ट्रांसएमिनेशन द्वारा। तो ऑक्सैलो एसीटेट से क्या बनेगा? सिट्रेट। एंजाइम है, बीच में एंजाइम लिखे हुए हैं सिट्रेट सिंथेज। यहाँ पे ये देखो, जो पायरुविक एसिड पहले एक एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदला था और दूसरा ऑक्सैलो एसीटेट में, तो ये दोनों मिलके क्या करेंगे, Kreb's Cycle को शुरू कर देंगे और सिट्रेट बनेगा। जल का एक अणु प्रवेश करता है, सिट्रेट से क्या बनेगा, सिस-एकोनिटेट। यहाँ पे एंजाइम काम करता है कॉनिटेज, और इसको अपना कार्य करने के लिए आयरन चाहिए एज ए कोफैक्टर, और जल का एक अणु निकलता है। जो टू बी है सिस एकोनिटेट किसमें बदल जाएगा, आइसोसिट्रेट। एंजाइम एकोनिटेज है, इसे भी अपना कार्य करने के लिए आयरन की आवश्यकता होती है, यहाँ पे जल का अणु एक प्रवेश करता है। तीसरी अभिक्रिया में आइसोसिट्रेट किसमें बदल जाता है, आइसोसक्सीनेट। एंजाइम क्या है, आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजनेज। यहाँ पे N A D, N A D H plus H में टूटता है। जो थ्री बी रिएक्शन है ऑक्सैलोसक्सीनेट किसमें बदल जाता है, अल्फा कीटो ग्लूट्रेट में। एंजाइम है आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजनेज, और यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। ये जो अल्फा कीटोग्लूट्रेट है ग्लूटामेट से भी बन सकता है ट्रांसएमिनेशन द्वारा।
अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो तो ये ये वाला हम पार्ट छोड़ सकते हैं, हम सीधा ही इसको बना सकते हैं। अल्फा कीटोग्लूट्रेट से सक्सिनाइल कोएंजाइम ए बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और बहुत बड़ी रिएक्शन है, क्योंकि यहाँ भी अल्फा कीटोग्लूट्रेट डीहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स काम करता है। N A D, N A D H plus H में टूट जाता है। इस अभिक्रिया में एफ ए डी भाग लेता है, लिपोइक एसिड भाग लेता है, टी पी पी भाग लेता है, कोएंजाइम ए भाग लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। तो अल्फा कीटोग्लूट्रेट किसमें बदल जाता है? सक्सिनाइल कोएंजाइम ए में। फिफ्थ रिएक्शन में सक्सिनाइल कोएंजाइम किसमें परिवर्तित हो जाता है? सक्सिनेट में। यहाँ एंजाइम काम करता है सक्सिनेट थायोकाइनेज और कोएंजाइम ए निकल जाता है। देखो नाम से पता चल रहा है, सक्सिनाइल कोएंजाइम ए से अगर कोएंजाइम ए निकल जाएगा तो क्या बच जाएगा? सक्सिनेट। यहाँ पे जीटीपी, जीडीपी और फॉस्फेट में चेंज हो जाती है और वो पुनः एडीपी फॉस्फेट से जुड़ के एटीपी में बदल जाती है। सक्सिनेट जो सिक्स्थ रिएक्शन है, सक्सिनेट किसमें बदलता है? फ्यूमरेट में। एंजाइम है सक्सिनेट डीहाइड्रोजनेज, यहाँ पे F A D, F A D H two में टूट जाता है। सेवन्थ रिएक्शन में फ्यूमरेट किसमें बदलता है? मैलेट में। और एंजाइम कौन सा काम करता है? फ्यूमरेज। यहाँ पे जल का एक अणु प्रवेश करता है। मैलेट पुनः ऑक्सैलो एसिटेट में चेंज हो जाएगा और ये यहाँ पे एंजाइम काम करेगा मैलेट डिहाइड्रोजनेज, और यहाँ पे N A D, N A D H plus H में टूट जाएगी। तो ये Kreb's Cycle इस तरह से चलता रहता है। इसको बनाने के लिए बहुत सी अवेयरनेस चाहिए। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, जब हम स्ट्रक्चर्स बनाएंगे तो हमें पता होना चाहिए कहाँ वाटर मॉलिक्यूल, यहाँ पे फर्स्ट रिएक्शन देखिए वाटर मॉलिक्यूल ऐड हो रहा है, सेकंड में देखिए टू ए में वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है। हमें ये पूरा ध्यान रखना है जल का अणु कहाँ प्रवेश कर रहा है, कहाँ निकल रहा है, क्योंकि वो स्ट्रक्चर्स में जब आप जोड़ोगे तो ये जल के अणु को भी हमें शो करना होगा। दूसरा हमें ये ध्यान रखना है कि कहाँ पे सिक्स ए टी पीज बन रही हैं, कहाँ पे फोर ए टी पीज बन रही हैं, कहाँ पे टू ए टी पीज बन रही हैं। तो टोटल अगर प्रारंभिक अभिक्रियाओं को देखें और इस साइकिल को देखें तो कुल मिला के तीस ए टी पीज बनती हैं Kreb's Cycle के पूरा होने पे। तो ग्लूकोज का अणु पूरी तरह से मेटाबोलाइट हो, मेटाबोलाइज होकर एक ग्लूकोज का अणु ग्लाइकोलिसिस और Kreb's Cycle के द्वारा अड़तीस ए टी पीज बनाता है। आठ ए टी पीज ग्लाइकोलिसिस चक्र में और तीस ए टी पीज Kreb's Cycle में। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आपको, आपके लिए होमवर्क है कि आप इसको बनाएं, क्योंकि ये थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग भी है। अगर आपको बायोकेमिस्ट्री में इंटरेस्ट आएगा तो आप को ये सब्जेक्ट सबसे अधिक आसान लगेगा। तो आपके लिए ये होमवर्क है। नोट्स मैं आपको पहले ही दे चुकी हूँ और ये नोट्स ही हैं इस वीडियो में, तो आपको ये साइकिल बना के बनाने की कोशिश करनी है। कल हम स्ट्रक्चर बनाना सीखेंगे जो कि बहुत आसान है। Thank you.